हेलो एवरीवन, आज है तीस अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Easy Trip Planners या फिर EaseMyTrip कह लो, साढ़े तीन परसेंट की बड़ी तेजी दिखाई है और पिछले दो दिनों से यहाँ पर रफ्तार देखने को मिल रही है। उससे पहले भयंकर गिरावट से ये शेयर गुजरा ज़रूर था और बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में कि भाई साहब चल क्या रहा है, मौके हैं धोखे हैं, क्या सिनारियो यहाँ पर देखने को मिल रहा है और क्या लेटेस्ट अपडेट है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो तीस रुपये का शेयर है, एक महीने में अभी भी तकरीबन साढ़े नौ परसेंट का फॉल ज़रूर है। पैंतीस रुपये से लगातार गिरा था ये, अट्ठाईस रुपये पर गया था, लेकिन पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से मंडे को तेज़ी देखने को मिली, कल भी हल्की सी रफ्तार थी ज़रूर और आज बड़ी तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है। अगर हम एक साल का ग्राफ देखेंगे तब तो गिरावट है, बाईस परसेंट का फॉल है, लगातार पचास रुपये से ऊपर गया था ये, लगातार गिरा है ये। और देखो बीच बीच में इसने अटेम्प्ट करे हैं, ऐसा नहीं कि नहीं करे। अगर आप देखोगे तो गिरावट के साथ बीच में अटेम्प्ट करा था, वापस गिरा, बीच में अटेम्प्ट करा, वापस गिरा, बीच में अटेम्प्ट करा, वापस गिरा। एक बड़ी तेज़ी दोबारा यहाँ पर तब आई थी, एक ही दिन में पंद्रह सोलह परसेंट की तेज़ी तब आ गई थी जब इन्होंने अनाउंसमेंट करा था कि भैया इलेक्ट्रिक बस बनाने वाले हैं। और तब भी मैंने कहा था कि भैया मत खरीदना, फंस जाओगे यहाँ पर, क्योंकि इलेक्ट्रिक बस अगर ये बना भी रहे तो आप ये सोचो कि भैया इनकी कंपटीटर कौन कौन बनेंगे, कंपनी का कितना खर्चा लगने वाला है, इनके क्लाइंट्स कौन कौन से होंगे, तो ये सब कुछ सोचो, कंपनी का एक्सपर्टीज़ क्या है, जो बड़े बड़ी लेगेसीज कंपनी के सामने टिक पाएगी कि नहीं, वो देखो आप यहाँ पर। और स, और उसके बाद हैरानी वाली बात ये थी कि इस खबर के चलते तेज़ी आई और उसमें प्रमोटर ने बिकवाली करी थी। प्रमोटर ने एक ही झटके में एक ही दिन में चौदह परसेंट का स्टेक बेच दिया और उसके बाद जो गिरावट शुरू हुई वो अभी भी रुकी नहीं। हालांकि इन्होंने बोनस अनाउंसमेंट भी करी हुई है अभी हाल फिलहाल में, ठीक है, वो वो भी हम आगे बात करेंगे। यहाँ पर एक अपडेट निकल कर आई है EaseMyTrip को लेकर। अगर भी हो तो इन्होंने फर्स्ट फ्रेंचाइज स्टोर ओपन करा है उड़ीसा में, भुवनेश्वर में। तो अगर अच्छी बात है, कंपनी जो है वो लगातार फ्रेंचाइज स्टोर ओपन करती जा रही है। इससे पहले भी उन्होंने अलग अलग जगहों पर अपने फ्रेंचाइज स्टोर ओपन करे हुए हैं, लेकिन उड़ीसा में ये इनका फर्स्ट फ्रेंचाइज स्टोर है। और इसके साथ अगर आप देखोगे तो this marks the nineteenth store unveiling the under the company's flagship programme. ये उन्नीसवां स्टोर है और लगातार ये अपने स्टोर्स ओपन करती जा रही है, जो कि अगेन अच्छी बात है। ऑफलाइन जो मार्केट है उसको भी टैप इन करने की कोशिश हो रही है यहाँ पर, और अच्छी बात है, ये कोई बुरी चीज़ नहीं है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो अलग अलग लोकेशंस है यहाँ पर, ये भुवनेश्वर का जो है वहाँ पर अलग अलग लोकेशन है, मतलब जो भुवनेश्वर का स्टोर है ये उसका एड्रेस है ये। और यहाँ पर स्टोर्स ऑफर्स अलग अलग range of travel service including flight, hotel हो गया, बस हो गया, रेलवे रिजर्वेशन हो गया, सब कुछ यहाँ पर होगा। इसके अलावा customer can also book luxurious vacation packages, cruises and visa related services जो है वो सारी यहाँ पर सॉल्व हो जाएगी उनकी। और ये अच्छी बात है कि लोगों को एक चाहिए होता है कि स्टोर पे जाके वो जो भी सर्विसेज है उसका इस्तेमाल करें। ऑनलाइन बहुत सारे लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन किसी को अगर स्टोर पे जाना है तो वो उनके लिए भी उस, वो जो सर्विसेज है वो वो अवेलेबल होगी।
कंपनी का अगर हम वॉल्यूम्स देखें तो 60 लाख से भी ज़्यादा के शेयर ऑलरेडी यहाँ पर आज ट्रेड हो चुके हैं। मार्केट कैप इसका 5,500 करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है। इतना ही नहीं, सेवेंटी थ्री रुपीज़ तक का हाई है, दस रुपये का लो है। अगेन मैं कह दूँ कभी भी ये दस रुपये के लो पे नहीं गया है। प्राइस इसका एडजस्टेड हुआ है बोनस वगैरह के चलते, स्प्लिट और बोनस के चलते यहाँ पर प्राइस इसका एडजस्ट हुआ है, ठीक है। देखने में तीस रुपये बहुत सस्ता लग सकता है, ठीक है, लेकिन एक्चुअली में अभी भी तीस सस्ता नहीं है। उसका रीज़न ये है कि कंपनी ने भैया बोनस के के ज़रिए अपने प्राइस को एडजस्ट करा हुआ है। यहाँ पर अगर आप इसका बोनस देखोगे, वो भी 2022 में देखोगे तो इसने बोनस दिया जनवरी में, अक्टूबर में भी इसने बोनस दे दिया और उसी 2022 में ये स्प्लिट भी हो गया। तो आप समझ रहे हो कि गेम क्या हुआ यहाँ पर। पहले तो 2022 में एक का डबल शेयर कर दिया, जैसे कि जिनके पास जिनके पास 100 शेयर थे वो उनके शेयर 200 हो गए। फिर वापस स्प्लिट हो गया नवंबर में, एक के दो शेयर बन गए यहाँ पर, मतलब कि जिसके पास 200 शेयर थे वो हो गए 400 शेयर्स। उसके बाद यहाँ पर क्या हो गया, एक पे ऊपर तीन हो गया, जिसके पास 400 शेयर थे वो सीधे 1200 हो गए, यहाँ पर 1200 1600 हो गए। तो अब सोचो क्या हो रहा, क्या हुआ है यहाँ पर, ठीक है। सोचो आप इस चीज़ को कि 100 ही शेयर्स थे, शेयर तो 100 ही थे, लेकिन बोनस और स्प्लिट के चलते कितना मल्टीप्लाई हुआ है। और यही वजह इसके प्राइस रेंज में, जैसे कि छः सौ रुपये का प्राइस हो अगर इसका था यहाँ पर, तो वो एक बार बोनस दे के तीन सौ हो गया, फिर वापस में डेढ़ सौ रुपये हो गया, ठीक है। फिर वापस में और एक का तीन बन जो बना था यहाँ पर, तो ये और एडजस्ट हो गया यहाँ पर, सोचो उस तरीके से। और अभी और बोनस मिलने वाला है, ठीक है। और चौदह अक्टूबर को उन्होंने अनाउंस करा था, जो डेट डिसाइडेड मतलब करी गई है वो बारह दिसंबर है। तो जो भी खरीदेगा बारह दिसंबर से पहले वो सब वो सब एलिजिबल होंगे बोनस के लिए। और अगेन देखो, बोनस कोई फ्री का शेयर नहीं होता है, ठीक है, कोई फ्री का शेयर नहीं, तो प्राइस उस तरीके से एडजस्ट हो जाता है। अगर बारह दिसंबर से पहले अगर शेयर प्राइस तीस रुपये का चल रहा होगा तो बोनस के बाद तेरह दिसंबर को मतलब मतलब बारह दिसंबर को ये जो प्राइस होगा वो पंद्रह रुपये पर आ जाएगा और शेयर प्राइस आपकी डबल हो जाएगी। तो ये चीज़ है यहाँ पर, बोनस और सिंपल सा यहाँ पर गेम चला है। पेनी स्टॉक है नहीं, लेकिन इसको बनाया गया है, ठीक है। और जहाँ तक बात करें वैल्यूएशन के बारे में, तो, तो मतलब जैसे कि मैंने कहा महंगा है, अड़तालीस का पी है इसका, सेक्टर पी अड़तीस का है। कोई भी एनालिस्ट अपनी राय नहीं दे रहा है खरीदारी को लेकर। अगर हम इनके फाइनेंशियल देखें तो देखो तीस रुपये के लिहाज से अगर आप देखोगे तो आपको बहुत अच्छे लगेंगे। बत्तीस करोड़ का प्रॉफिट करा है, डेढ़ सौ करोड़ का प्रॉफिट है, सो इनका रेवेन्यू है, तो उस लिहाज से अगर आप देखते हो तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन अगर आप इसको पाँच सौ रुपये छः सौ रुपये के अगर प्राइस पॉइंट से देखोगे तो आपको कम लगेगा ये। तो यहाँ पर यही खेल चला है। और जहाँ तक बात करें शेयर होल्डिंग को लेकर, तो प्रमोटर की होल्डिंग 50.38% की है और प्रमोटर ने जम के बिकवाली करी थी 64.30% से भैया सीधे 50 पर आ गए। और ऐसा भी नहीं कि प्रमोटर ने बेचा तो किसी और बड़े इंस्टीट्यूशन ने खरीदा, नहीं भाई साहब। 0.08 म्यूचुअल फंड जो थे वो 0.8 हल्की सी खरीदारी हुई है। डोमेस्टिक ने तो बिकवाली करी 2.51% से घट गई वो 2.47% बढ़े। एफ आई अगर आप देखो तो वो भी 2.56 से वो भी घट के 2.50 पर आए हैं।
खरीदारी करने वाला तबका जो है वो रिटेल इन्वेस्टर ही है। यहाँ पर जो 22% पे था रिटेल इन्वेस्टर, वो खरीद खरीद के आ गया है 32% पर। तो बात ये है, अदर पार्टीज ने भी खरीदारी करी, 12.5% की होल्डिंग उनके पास भी है। तो छोटे इन्वेस्टर को यहाँ पर पूरा माल बेचा गया है और भैया उन्हीं की हालत ख़राब हुई है यहाँ पर इस गिरावट में। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो, मैंने पहले भी कहा था मत खरीदना, ठीक है। और अभी डेफिनेटली देखो कंपनी जो है वो लगातार अलग अलग तरीके से कोशिश कर रही है, अपने बिजनेस को एक्सपांड करने की कोशिश कर रही है। और मुझे लगता है कि अब एक स्टेबिलिटी इसको मिलनी चाहिए, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि एक बार वेट कर लो। यहाँ पर दिवाली के बाद का सिनेरियो जब पूरा बाजार थोड़ा बहुत करेक्शन दिखाएगा तब देखना है कि ये कहाँ पर जाता है। तो अभी मैं वेट एंड वॉच की ही यहाँ पर बात करूँगा। रीज़न सिंपल है कि मुझे लगता है कि दिवाली के बाद थोड़े बहुत करेक्शन आपको देखने को मिल सकता है, स्पेसिफिकली जो दिसंबर का टाइम आएगा उस टाइम पर। और दूसरी बात, इस कंपनी अगर आप देखोगे तो कंपनी देखो मैं मानता हूँ कि अच्छा कोशिश कर रहा है, क्योंकि उनको भी पता है कि जिस सेक्टर में ये काम करते हैं वो सेक्टर बहुत ज़्यादा क्राउडेड है, बहुत सारे प्लेयर्स हैं, मेक माई ट्रिप से लेकर गो आई बी बो से लेकर बहुत सारे हैं, अदानी भी आ चुके हैं यहाँ पर, ठीक है, रिलायंस भी आने वाले हैं यहाँ पर, जोमेटो भी बहुत जल्दी ये सारी सर्विसेज भी लॉन्च करने वाला है। तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा इनको फेस करनी पड़ेगी। तो कंपनी अल्टरनेटिव ढूंढ रही है कि भैया कहाँ पे अपना पैसा इन्वेस्ट करे। तो इन्होंने पहले जब अयोध्या में राम मंदिर ओपन हुआ था तो इन्होंने जो इनोग्रेशन हुआ था तब इन्होंने क्या किया था, इन्होंने भाई साहब उस टाइम पर जो अयोध्या में 5 स्टार होटल खोलने को लेकर जो अनाउंसमेंट थी वो करी थी, क्योंकि बहुत अच्छी बात है, कोई शक नहीं है उसमें। उसके अलावा अगर आप देख रहे हो तो अभी हाल फिलहाल में इन्होंने इलेक्ट्रिक बस बनाने को लेकर अनाउंसमेंट करी, जो कि अगेन अच्छी बात है, कोई बुरी चीज़ नहीं है ये। लेकिन इनके जो बिजनेसेस कर रहे हैं वो सही भी बैठने चाहिए। अगर वो सही नहीं बैठे, खर्चे पे खर्चे करते चले गए और आउटकम कुछ भी निकल कर नहीं आया तो दिक्कत हो सकती है इनके लिए। और यही वजह है कि मैं इस कंपनी को लेकर अभी के लिए इतना ही कह रहा हूँ कि दूर बैठो, तमाशा देखो, जिसके पास है वो होल्ड करो। देखो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिल चुकी है, बहुत ज़्यादा करेक्शन मैं एक्सपेक्ट अभी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हाँ यहाँ पर उतने बड़े मौके मुझे लग नहीं रहे हैं। मैं दूर बैठ के तमाशा देखना ज़्यादा पसंद करूँगा। और अगेन देखो ये जो भी है ये, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है इस कंपनी को लेकर। रिस्क इन्वेस्टमेंट ज़रूर है यहाँ पर, क्योंकि जो प्लान्स कंपनी कर रही है वो सक्सेसफुल होना ज़रूरी है। और सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट जो मुझे लग रहा है वो प्रमोटर जो लगातार बेच रहे हैं यहाँ पर, वो सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है मेरे हिसाब से। और प्रमोटर ने हाई लेवल पे बे बिकवाली करी है, पिछले साल भी बेचा था, इस साल भी बेचा है, और शेयर उससे कई नीचे गिर चुका है। और प्रमोटर की इस हरकत के चलते शेयर में बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है और ये अच्छी बात नहीं है। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन, बाकी मर्जी आपके। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो चैनल। अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। ईजी ट्रिप प्लान सभी EaseMyTrip के बारे में आप क्या सोचते हो वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.